Hello my YouTube family, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आज देख सकते हैं, आज हम लेके आए हैं super delicious tasty South Indian recipe जो कि है Idli, जिसे खाना किसे नहीं पसंद है। ये हेल्दी भी है, विदाउट ऑयल है और बहुत ही यम नाश्ता है, या फिर आप स्नैक्स में भी ट्राई कर सकते हो। ये एक ऐसा Recepi है जो कि आप कभी भी बना सकते हो। ये एक फॉरएवर Recepi है जो लंच, डिनर, स्नैक्स कभी भी बना सकते हो। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बिना लेट किए। तो मैंने यहाँ दो कप राइस लिया है। ये रेगुलर नॉर्मल राइस है। एक बॉयल राइस आता है, एक विदाउट बॉयल राइस आता है। तो ये बिना उबला हुआ चावल है। उबला हुआ चावल को हम लोग उसना चावल कहते हैं और विदाउट बॉयल चावल को हम लोग अरवा चावल कहते हैं। तो ये अरवा चावल है। आप लोग इसे कौन सा चावल कहते हो कमेंट में ज़रूर बताना। तो सिंपली आप जो नॉर्मल चावल यूज़ करते हो उससे भी बना सकते हो, कोई खास इफेक्ट नहीं पड़ता, सेम ही टेक्सचर आता है। तो चावल लेना है दो कप, एक कप लेना है आपको उड़द दाल, हाफ कप लेना है आपको चने का दाल और one by third table spoon लेना है फेनुग्रीक सीड, जिससे काफ़ी अच्छा टेक्सचर आता है। और इसे रात भर पानी में अच्छे से पहले वॉश कर लो और रात भर पानी में भिगो के रख दो। उसके बाद जैसे ही आपको सुबह उठना है तो इसे अच्छे से ग्राइंडर में डाल के पेस्ट बना लो, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा, मीडियम टेक्सचर आप देख सकते हो। इसी तरीके से आपको हल्का दरदरा पीसना है ताकि इसका जो बैटर बन के तैयार हो वो काफ़ी अच्छा हो और Soft Idli बन के तैयार होता है। देख सकते हो, बिल्कुल महीनी से बिल्कुल नहीं पीसना है, थोड़ा हल्का मोटा रहे, नाम मात्र का, ज़्यादा नहीं। और इसे अच्छे से एक बड़े बर्तन में, अगर आप किसी स्टील के डब्बे में निकाल रहे हो तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और उसके बाद सारे चावल को ऐसे ही हम लोग पीस के तैयार कर लेंगे और फिर इसे चार से पाँच घंटे तक रेस्ट देना है। रेस्ट देने से ये अच्छे से फर्मेंट हो जाता है, जिससे टेक्सचर काफ़ी अच्छा और थोड़ा खट्टापन जो आता है Idli में वो इसी से आता है, क्योंकि बैटर जितना फर्मेंट होगा उतना ही अच्छा आता है। तो इसे हाथों से अच्छे से फेंट लें आप, चाहे तो आप विस्कर के हेल्प से भी आप फेंट सकते हैं, जिससे कि जो भी बबल्स वगैरह है वो निकल जाए और बैटर बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। तो बैटर देख सकते हो हमारा कितना सॉफ्ट है। इसे कवर करके चार से पाँच घंटे तक आपको रेस्ट पे रखना है। उसके बाद ये देखो हमारा अच्छे से बैटर फर्मेंट हो चुका है। और फिर उसके बाद लेना है आपको Idli स्टैंड और इसे अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लो। उसके बाद बैटर को आपको पोर करना है, पूरा Idli स्टैंड को भरना नहीं है तो क्योंकि ये थोड़ा फूल के बड़े होते हैं तो इसलिए थोड़ा खाली रखो ताकि ये फूल के अच्छे से बड़े हो सके। उसके बाद क्या, एक एक करके सारे Idli स्टैंड को इसी तरीके से मैंने फिल करा ग्रीस करके ऑयल से। उसके बाद Idli बैटर को पोर करा और फिर उसके बाद अगर आपके पास Idli बनाने वाला मेकर हो तो तो कोई बात नहीं है। मेरे पास Idli बनाने वाला वो बर्तन आता है, वो कुकर, वो नहीं है मेरे पास, तो मैंने नॉर्मली जिसमें चावल बनते हैं वही कुकर को मैंने लिया है। उसमें पानी डाल के ऑलरेडी अच्छे से बॉईल करने के लिए चढ़ा दिया था।
और उसी में पानी ज़्यादा नहीं लेना आपको, एक कप के अप्रॉक्स पानी डालना है और उसे अच्छे से बॉईल करना है। और उसके बाद Idli स्टैंड को डाल दो कुकर में और ढक्कन आपको ऐसे ही ऊपर से रख देना है, लगाना नहीं है, सीटी नहीं लगवानी आपको, बस ऐसे ही ऊपर से कवर कर दो। पंद्रह से बीस मिनट तक लो फ्लेम पे पकाओ। उसके बाद क्या, छुरी से या फिर आप टूथपिक से भी चेक कर सकते हो कि Idli में अच्छे से ये इंसर्ट हो रहा है या नहीं, चाकू में लग तो नहीं रहा। तो उसके बाद क्या, आपका Idli बिल्कुल सॉफ्ट स्पॉन्जी बनके तैयार हो गया है। ये देखो कितना ही ईजिली ये निकल रहा है और बिना चिपके हुए आराम से ये निकल जाते हैं और बहुत ही स्पॉन्जी जालीदार Idli बनके हमारा तैयार हुआ है। तो उसके बाद क्या, गर्मा गर्म आप प्लेट में सजाएं और मैंने यहाँ थोड़ा सा स्प्रिंकल करा है रेड चिली पाउडर और काला नमक, जिससे कि टेस्ट काफ़ी ही ज़्यादा इन्हेंस होगा और थोड़ा स्पाइसी लगेगा। उसके बाद क्या, खाओ पियो एंजॉय करो। आप इसे अपनी फेवरेट चटनी के साथ सर्व कर सकते हो, सांभर के साथ सर्व कर सकते हो, आपकी मर्जी। मैंने यहाँ चटनी के साथ सर्व करा है, बादाम की चटनी के साथ। आप इस चटनी का Recepi का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, अगर नहीं देखा है तो जाके फटाफट देख लो। तो ये देखो हमारा कितना ही Spungy Idli बनके तैयार हो गया है। खाओ पियो एंजॉय करो और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, subscribe.